हाय एवरीवन, सभी का वार्म वेलकम है YET your English tutor पे। इस वीक की सेंटेंस ब्रेकिंग मेथड की क्लास को स्टार्ट करेंगे। कुछ आप में से कुछ स्टूडेंट्स की फेवरेट क्लास है, इंक्लूडिंग मी, मुझे भी बहुत अच्छी लगती है। और इस क्लास का ऑब्जेक्टिव है आपके दिमाग से इंग्लिश का फियर निकालना, डर निकालना और आपको इंग्लिश में लॉजिक समझाना हर चीज़ के पीछे का। इस क्लास के जरिए आप इंग्लिश को इंग्लिश बैकग्राउंड वाले स्टूडेंट की तरह ही अप्रोच करना सीखते हैं। मैं आपके सामने कुछ सेंटेंसेज रखूंगा और हर सेंटेंस में आपको हिडन एरर्स दूंगा। अब सेंटेंसेस को हम ब्रेक करते हुए चलेंगे विद लॉजिक और आप हर सेंटेंस में से उन एरर्स को फाइंड करेंगे। ठीक है, तो यही ऑब्जेक्टिव है इस क्लास का। तो चलिए शुरू करते हैं। सारे सेंटेंसेज उठाए गए हैं द हिंदू एडिटोरियल से, अच्छे लेवल के सेंटेंसेज हैं। और हाँ, साथ ही यूपीएससी की तैयारी करने वाले स्टूडेंट्स को पता है कि यूपीएससी की प्रिपरेशन का सबसे बड़ा एस्पेक्ट है अच्छे टीचर्स और डाउट सॉल्विंग सेशंस। और इसके लिए आप मदद ले सकते हैं टेस्टबुक के सुपर कोचिंग फॉर यूपीएससी से, जिसमें इंडिया के टॉप टीचर्स, सुपर टीचर्स के साथ में आप अपनी प्रिपरेशन की जर्नी को पूरा करते हैं, बिल्कुल बिगिनिंग से लेकर के एनसीईआरटी से लेकर के Prelims, Mains, ऑप्शनल और आंसर राइटिंग तक। कोर्स में हजार घंटे से ज़्यादा की live classes, doubt solving sessions और 550 यूपीएससी के मॉक टेस्ट आपको मिलते हैं। इस कोर्स को आप अवेल कर सकते हैं 12 महीने या 24 महीने की वैलिडिटी के साथ में। 12 महीने का कोर्स आपको पड़ता है अराउंड 2100 रुपीज़ पर मंथ का, लेकिन इस पे एडिशनल डिस्काउंट जरूर से लें। कोड लगाएं YT20। जैसे इस कोड को यूज़ करेंगे कोर्स आपको मिलेगा अराउंड 1700 रुपीज़ का। कमेंट सेक्शन में लिंक रखा है, जाके जरूर से फ़ायदा उठाएं। ऑल राइट, अब क्लास को शुरू करते हैं। प्रमोशन हो गया। कह रहे the Fed's actions are likely to result in and quick acceleration in the recently exodus of foreign investments, spurred more gains for dollar against rupee and fueling faster inflation as there is indications of crude prices soaring further. पहले प्यार से सेंटेंस हमने पढ़ लिया, इसका मीनिंग निकाल लो, फिर एक एक हिडन एरर को ब्रेक करके सेंटेंस को फाइंड करेंगे। कह रहा है जो फेड्स के एक्शन है, अब ये फेड कौन है? ये कोई आदमी नहीं है, ये अमेरिका का रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया है, उसको बोलते हैं अमेरिका में फेडरल रिजर्व। तो कह रहे हैं अमेरिका का जो रिजर्व बैंक है, फेडरल रिजर्व, इसके जो एक्शंस हैं, जो हरकतें हैं, ये क्या है भाई? ये है लाइकली, ये है पॉसिबल। लाइकली मतलब संभावित या पॉसिबल। और पॉसिबल किस चीज़ में है ये? ये पॉसिबल है रिजल्ट इन होने में, इस रिजल्ट को लाने में। और रिजल्ट क्या होगा? एक बहुत ही क्विक आने वाली एक्सेलरेशन। एक्सेलरेशन का मतलब होता है तेजी, इंक्रीज, और क्विक का मतलब होता है बहुत स्विफ्ट हो, जो फास्ट हो। तो एक फास्ट इंक्रीज में रिजल्ट इन होंगे और ये इंक्रीज होगा इस घटना के अंदर। और वो घटना क्या है? हाल में जो एक्सोडस हुआ है फॉरेन इन्वेस्टमेंट्स का।
फॉरेन इन्वेस्टमेंट आप समझते हैं विदेशी निवेश, रिसेंटली मतलब हाल में होने वाला। एक्सोडस का मतलब होता है मास माइग्रेशन, किसी भी चीज़ का बड़ी मात्रा में एक जगह से दूसरी जगह पे जाना। तो फॉरेन इन्वेस्टमेंट का जो मास माइग्रेशन हो रहा है, तेज़ी से फॉरेन इन्वेस्टमेंट्स निकल रही हैं। तो कह रहा है ये जो फेड के एक्शन है ना, इस तेज़ी को जो रिसेंट में आई थी इसको और तेज़ बनाएंगे, क्विक एक्सेलरेशन इसको देंगे। और क्या करेंगे, इन्होंने स्पर करना है। इन्होंने स्पर का मतलब होता है प्रवोक करना, किसी चीज़ को ट्रिगर करना, किसी चीज़ को भड़काना। तो ये भड़काएंगे, स्पर करेंगे या कोज करेंगे और ज़्यादा मुनाफे को, गेन्स को डॉलर के लिए रुपी के सामने। मतलब डॉलर जो है रुपी से और बड़ा होता जाएगा, उसको और ज़्यादा गेन्स मिलेंगे। और तीसरा ये कर, क्या करने वाला है, ये फ्यूल करेगा। देखो फ्यूल का मतलब होता है आग में हवा देना या आग में पेट्रोल घी देना। तो ये आग में घी देंगे, फ्यूल करेंगे फास्टर इन्फ्लेशन को और ज़्यादा महंगाई को। और क्यों करेंगे, कह रहे हैं क्योंकि इंडिकेशंस हैं ऐसे, क्योंकि ऐसे निशान हैं हमारे पास और जो हैं क्रूड प्राइसेस के सोर कर जाने के, इंक्रीज हो जाने के फर्दर और ज़्यादा। सेंटेंस लंबा है लेकिन आपने इसको पढ़ लिया। फेड्स के एक्शन लाइकली हैं, वो रिजल्ट इन होंगे। पहली चीज़ क्विक एक्सेलरेशन में हाल में हुई फॉरेन इन्वेस्टमेंट के, जो इन्वेस्टमेंट यहाँ से भाग रही है अब वो और तेज़ी से भागेगी। दूसरा, ये डॉलर को और ज़्यादा मजबूत बनाएंगे रुपया के सामने, इसको और ज़्यादा गेन्स को स्पर करेंगे। तीसरा, ये आग में घी झोंकेंगे, फ्यूल करेंगे बढ़ते हुए इन्फ्लेशन को, क्योंकि हमारे पास इंडिकेशंस ऑलरेडी आ चुके हैं कि कच्चा तेल जो है और ज़्यादा आगे प्राइस में अप्रिशिएट होगा, सोर होगा फर्दर। सोर का मतलब होता है इंक्रीज। अब आ जाओ आर्टिकल पे, सॉरी सेंटेंस पे। अब इसको ब्रेक करना है। कुछ कलर्स आप देख रहे हो, कलर स्कीम्स में आपको बता देता हूँ। ग्रीन कलर में मिलेंगे नाउन्स, ब्लू कलर में मिलेंगे एडजेक्टिव्स, रेड कलर में मिलेंगी वर्ब्स या इन्फिनेटिव्स, एडवर्ब आएगी तो पिंक में, कंजंक्शन आएगी तो येलो में, और बाकी जो रह जाए गहरा काला वो होगा प्रेपोजिशन, और जो डार्क काला होगा वो होगा या तो इन्फिनेटिव का एक पार्ट या फिर कोई आर्टिकल। ठीक है ना, गहरा काला हो गया प्रेपोजिशन और कम काला जो है गहरा वो है आर्टिकल्स। अब ब्रेक करने के तीन नियम है अपने पास। नियम नंबर एक, सेंटेंस में एक सब्जेक्ट जरूर होगा एटलीस्ट। नियम नंबर दो, जितने सब्जेक्ट्स कम से कम उतनी वर्ब्स। मान लो पांच सब्जेक्ट हैं तो पांच वर्ब्स होंगी एटलीस्ट। नंबर तीन, जितने भी ये गहरे काले कलर हैं ब्लैक वाले प्रेपोजिशंस, ये सारी प्रेपोजिशन अपना ऑब्जेक्ट जरूर लेंगी। और याद ये रखना है जो सब्जेक्ट बनता है वही ऑब्जेक्ट बनता है। ये नाउन जो होता है ना, नाउन, इसी का काम है सब्जेक्ट बनना, इसी का काम है ऑब्जेक्ट बनना। ये एडजेक्टिव, ये वर्ब, ये कभी भी सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट नहीं बनती है। चलो जी, सेंटेंस को ब्रेक करते हैं। एक्शंस आपका सब्जेक्ट है, सब्जेक्ट नंबर वन। कैसे पता लगा? सब सेंटेंस का पहला नाउन है ये। एक्शन एक नाउन है, पीछे ऐसा आ रहा है, कॉमन नाउन है। तो सेंटेंस का पहला नाउन जिसके पहले कोई वर्ब नहीं है, कोई प्रेपोजिशन नहीं है, वही आपका सब्जेक्ट होता है। और फेड्स यहाँ पे पजेसिव है, एक एडजेक्टिव का काम करेगा। देखो ये एक्शंस मेरे भी हो सकते थे, आपके भी हो सकते थे, अमित शाह के भी हो सकते थे, लेकिन ये किसके हैं? फेडरल, अमेरिका के फेडरल रिजर्व के। तो ये वर्ड जो है ना एक्शंस को मॉडिफाई कर रहा है, इसलिए ये एक एडजेक्टिव का काम करेगा इस नाउन के लिए जो हमारा सब्जेक्ट नंबर वन है। सब्जेक्ट वन इसलिए लिख रहा हूँ, आगे दो सब्जेक्ट तीन सब्जेक्ट आएंगे तो वो एस टू एस थ्री होते जाएंगे। सब्जेक्ट मिल गया, आगे बढ़ते हैं। इसकी वर्ब है are, plural subject plural verb. Likely क्या है? लाइकली एक नाउन का काम कर रहा है। कैसे पता लगा? आगे इसके अ लगा हुआ है, ए एंड द हमेशा नाउन्स के साथ में आते हैं, तो लाइकली एक नाउन है। अब ये सब्जेक्ट है, वर्ब है, और ये वर्ब सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट बन जाएगा। सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट क्या होता है? जब लिंक वर्ब आ जाए सेंटेंस में, is am are was were, तो सेंटेंस का सब्जेक्ट और सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट एक दूसरे की तरफ इशारा करते हैं। जैसे I am good, link verb आ गई ना, is am are was were अकेले आ गई, तो आई और गुड एक ही बात है, मैं ही अच्छा हूँ और अच्छा ही मैं हूँ। वैसे ही actions are likely, link verb आ गई, is am are was were, is am are was were, है ना, तो आर आ चुकी है, तो यहाँ पे actions are likely, subject complement. इस अ को देख करके लग रहा है कि ये एक नाउन है, बाकी आगे जाके इसको चेक करेंगे। चलो और आगे बढ़ते हैं। सब्जेक्ट वो मिल चुका है आपको, ये टू रिजल्ट एक इन्फिनेटिव है, टू प्लस में वर्ब की बेस फॉर्म, और ये आया है लाइकली नाम के इस वर्ड के लिए। अब ये वर्ड जो भी है उसी के हिसाब से अपनी फॉर्म बना लेगा। अगर ये नाउन है इसके हिसाब से तो ये बन जाएगा एडजेक्टिवल इन्फिनेटिव, और अगर ये लाइकली नाम का वर्ड एडजेक्टिव निकला तो ये बन जाएगा एडवर्बियल इन्फिनेटिव। काम इसका क्या है? इस लाइकली को मॉडिफाई करना। एक्शंस लाइकली हैं लेकिन किस चीज़ में? रिजल्ट होने में। आ रही बात समझ में? तो ये है इन्फिनेटिव लाइकली के लिए आया हुआ। जैसे ही लाइकली की फॉर्म डिटरमिन होगी, इस इन्फिनेटिव को भी एडजेक्टिव या एडवर्ब में से एक फॉर्म को लेना पड़ेगा। इन प्रेपोजिशन है, इसको एक ऑब्जेक्ट चाहिए, ऑब्जेक्ट है एक्सेलरेशन नाम का नाउन। रूल नंबर तीन बताया ना आपको, प्रेपोजिशन हमेशा अपना ऑब्जेक्ट लेगी जो एक नाउन होगा, तो इनको आपने ऑब्जेक्ट दे दिया, नाउन ग्रीन कलर का है। क्विक यहाँ पे एडजेक्टिव है। कैसा एक्सेलरेशन भाई? जो बहुत तेजी से आया हो। मान लो यहाँ पे स्लो लिखा होता तो ये स्लो होने वाला एक्सेलरेशन हो जाता है ना, तो क्विक स्लो ये सब एडजेक्टिव्स हैं, इसको मॉडिफाई कर रहे हैं। इन प्रेपोजिशन है, इसका ऑब्जेक्ट है एडजुडस, एक नाउन है, ग्रीन कलर का वर्ड है। एक्जूडस का मतलब होता है बड़े स्केल पे एक जगह से दूसरी जगह पे चीज़ों का जाना, माइग्रेट होना। रिसेंटली एक एडजेक्टिव है, एक्जूडस को मॉडिफाई कर रहा है। नाउन्स के लिए हमेशा मॉडिफिकेशन एडजेक्टिव से करवाया जाता है। ऑफ प्रेपोजिशन है, ऑब्जेक्ट है इन्वेस्टमेंट्स, प्रेपोजिशन को ऑब्जेक्ट तो देना ही था। फॉरेन यहाँ पे एक एडजेक्टिव का काम कर रहा है इस नाउन के लिए।
फॉरेन इन्वेस्टमेंट, लोकल इन्वेस्टमेंट है ना, तो फॉरेन लोकल जो भी वर्ड्स आएंगे इन्वेस्टमेंट को मॉडिफाई करेंगे, नाउन को मॉडिफाई करेंगे तो एडजेक्टिव बन जाएंगे, ब्लू कलर के हो जाएंगे। और आगे बढ़ो, अब यहाँ पे आ रही है वर्ब, इससे पहले आ रहा है कोमा। देखो एक वर्ब आई है यहाँ पे, एक वर्ब आई है यहाँ पे, या तो ये इसका ही कंटिन्यूएशन है इस वाली वर्ब का, या फिर ये इसका कंटिन्यूएशन है इस वाली वर्ब का। अभी ये अपने को चेक करना पड़ेगा। अगर ये इसका कंटिन्यूएशन है तो ये एक्शंस की वर्ब नंबर दो है, और ये अगर टू इन्फिनेटिव का कंटिन्यूएशन है तो ये टू रिजल्ट या टू स्पर। अब देखना पड़ेगा अपने क्या क्या है ये, आगे जाके अभी देखेंगे। स्पर जो भी है, चाहे ये सही फॉर्म में है चाहे गलत फॉर्म में है, चाहे ये स्पर लिखना चाहिए या स्पर्ड लिखना चाहिए या स्परिंग लिखना चाहिए, वो अपने बाद में देखेंगे। इस वर्ब का ऑब्जेक्ट है गेन्स नाम का नाउन। जो भी वर्ब से व्हाट का रिप्लाई कर दे वो बन जाएगा वर्ब का ऑब्जेक्ट। जैसे आई वांट एन एप्पल, मुझे एक सेब चाहिए। क्या चाहिए भाई तुझे? मुझे एक सेब चाहिए। तो क्या का रिप्लाई एप्पल ने दिया तो वांट वर्ब का ऑब्जेक्ट बन गया एप्पल। वैसे ही स्पर किया गेंस को, वर्ब से ऑब्जेक्ट का रिप्लाई आया व्हाट से, तो ये गेंस बन गया इसका ऑब्जेक्ट। मोर एक एडजेक्टिव है, गेंस को मॉडिफाई कर रहा है, गेंस बहुत सारे हैं। फॉर प्रेपोजिशन है, इसका ऑब्जेक्ट है डॉलर। अगेंस्ट प्रेपोजिशन है, इसका ऑब्जेक्ट है रुपी। दोनों करेंसीज हैं, ये यूएसए की, ये इंडिया की। अब देखो आ गया एंड, ये लगा हुआ है कोमा। अब देखो ये स्पर आया, ये एंड आया और ये आया वर्ब की आईएनजी फॉर्म, एक और वर्ब आई। ये जिसकी वर्ब है ना, जिसके कंटिन्यूएशन में आई है, उसी की कंटिन्यूएशन में ये वाली वर्ब आ रही है। जब भी तीन चीज़ें आती है ना एक जैसी, तो पहली और दूसरी के बीच में कॉमा और तीसरी को साथ में लगा के एंड लिखा जाता है, ए बी एंड सी। मान लो चार नाउन्स हैं, राम श्याम, राम श्याम मोहन और यश, तो चारों को कैसे लिखोगे? Ram comma Shyam comma Mohan and Yash, ऐसे लिखेंगे ना। तो ये कोई भी पहली जो वर्ब आई थी उसके कंटिन्यूएशन में आ गई दूसरी वर्ब स्पर्ड, और एंड लगा के आ गई अब वर्ब तीन। इतना हमें पता लग गया। अब इसकी फॉर्म बाद में देखी जाएगी। चलो, फ्यूल क्या किया, आग में क्या भड़काया, किसको भड़काया, वर्ड से रिप्लाई किया इन्फ्लेशन ने, वर्ब का ऑब्जेक्ट बन गया इन्फ्लेशन। फास्टर यहाँ पे कंपैरेटिव डिग्री है एडजेक्टिव की, इन्फ्लेशन के बारे में बता रही है और ज़्यादा तेज़ी से आने वाला इन्फ्लेशन। अब देखो एज कंजंक्शन, इस एज कंजंक्शन का काम है नए क्लोज को इंट्रोड्यूस करना। एक नया सब्जेक्ट होगा और एक नई उसकी वर्ब होगी। कंजंक्शंस का यही काम है, नए सब्जेक्ट्स को सेंटेंस में इंट्रोड्यूस करवाना। तो एज के बाद में देखो वर्ब आ रही है इस, इसको रेड कलर मुझे देना था, शायद रह गया गलती से, और नाउन आ रहा है, सब्जेक्ट बन रहा है सब्जेक्ट नंबर दो इंडिकेशंस। याद रखें जब भी देर से सेंटेंस शुरू होता है, क्लोज शुरू होता है, वर्ब के बाद में सब्जेक्ट को रखा जाता है। सब्जेक्ट नंबर दो है इंडिकेशन, वर्ब नंबर दो है इसकी इस। ऑफ प्रेपोजिशन है, इसका ऑब्जेक्ट है क्रूड प्राइसेस।
सोरिंग यहाँ पे एडजेक्टिव है। वो क्रूड प्राइसेस जो सोर हो रहे हैं, जो और तेज़ी से बढ़ रहे हैं आगे। सोर का मतलब होता है इंक्रीज होना। सोर का मतलब क्या होता है? इंक्रीज होना। फर्दर का मतलब है एडवर्ब, फर्दर का मतलब है और ज़्यादा, और आगे, है ना, एडिशनली। तो ये पूरा सेंटेंस था सर, मैंने आपको ब्रेक करके दिखा दिया। एक बार रिपीट कर रहा हूँ, फिर इसमें से पाँच छः प्यारी प्यारी एरर्स अपने को पकड़नी है। एक्शंस सब्जेक्ट नंबर वन है, इसकी वर्ब नंबर वन है आर. ये एक एडजेक्टिव है, सब्जेक्ट को मॉडिफाई कर रहा है। इन प्रेपोजिशन है, ऑब्जेक्ट को मॉडिफाई, इसका ऑब्जेक्ट है एक्सेलरेशन, ये भी इन प्रेपोजिशन है, इसका ऑब्जेक्ट है एक्सोडस। रिसेंटली एक एडजेक्टिव है, इसको मॉडिफाई कर रहा है। लाइकली एक नाउन है, ये देख के हमें पता लगा इस अ नाम के आर्टिकल को ये बन जाएगा सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट एक्शंस के लिए। और टू रिजल्ट एक इन्फिनेटिव है, इस लाइकली को मॉडिफाई कर रहा है। अगर लाइकली नाउन है तो ये एडजेक्टिव है, अगर ये एडजेक्टिव है तो ये एडवर्ब है। ये बता रहा है लाइकली किस चीज़ में है रिजल्ट होने में। ऑफ प्रेपोजिशन है, ऑब्जेक्ट है इन्वेस्टमेंट्स, फॉरेन इसको मॉडिफाई कर रहा है, एक एडजेक्टिव है। स्पर्ड यहाँ पे एक वर्ब है, इन्हीं में से किसी वर्ब के लिए साथ में आई है कंटिन्यूएशन में, या तो इसके या फिर इसके। देख लेते हैं आगे कैसे आई है। इसका ऑब्जेक्ट है गेन्स, मोर एक एडजेक्टिव है, इसको मॉडिफाई कर रहा है। फॉर प्रेपोजिशन, इसका ऑब्जेक्ट है डॉलर जो कि एक करेंसी है। अगेंस्ट प्रेपोजिशन, इसका ऑब्जेक्ट है रुपी जो कि एक करेंसी है। एंड कंजंक्शन आई है, इसी वर्ब को और आगे कंटिन्यू किया गया है वर्ब के आईएनजी फॉर्म से, फ्यूलिंग से। अब ये देखेंगे सही लगी है गलत हो गई है बाद में। फ्यूल किसको किया? इन्फ्लेशन को। इस वर्ब का ऑब्जेक्ट है इन्फ्लेशन। फास्टर एक एडजेक्टिव है, वर्ब के इस ऑब्जेक्ट के बारे में बता रहे हैं, नाउन के बारे में। एज कंजंक्शन आई है, अब सब्जेक्ट नंबर दो आएगा, इंडिकेशंस आ गया, नाउन है, पीछे एस लगा हुआ है, वर्ब है इसकी इज। देयर एक इंट्रोडक्टरी सब्जेक्ट या एडवर्ब, देयर का मतलब है वहाँ। ये कभी भी सब्जेक्ट नहीं बन सकता, ये नाउन है ही नहीं, सब्जेक्ट बनने का इसके पास कोई चांस ही नहीं है। ऑफ प्रेपोजिशन है, ऑब्जेक्ट है क्रूड के प्राइसेस, कंपाउंड नाउन है। प्राइसेस कैसे हैं? आगे बढ़ते हुए हैं, सोर होते हुए हैं, इंक्रीज होते हुए हैं, एक एडजेक्टिव है। और फर्दर है एक एडवर्ब, इंक्रीज कहाँ हो रहे हैं? और ज़्यादा, एडवर्ब ऑफ डिग्री, और ज़्यादा इंक्रीज हो रहे हैं और आगे बढ़ते जा रहे हैं। तो ये इसकी स्ट्रक्चर है पूरे सेंटेंस की। अब आ जाओ एरर्स पे। सबसे पहले सबसे इंटरेस्टिंग वाली एरर को पकड़ेंगे। मुझे पता है इस एरर में बहुत लोग कंफ्यूज होते हैं, आज आपकी कंफ्यूजन निकालने की कोशिश करेंगे। देखो आर्टिकल्स होते हैं ना, ए, एन और द, इनको लिखने का एक तरीका होता है। ये अपनी फॉर्म चेंज करते हैं इनके इमीडिएटली बाद में जो वर्ड आ रहा हो उसके हिसाब से। अगर वो वर्ड जैसे ए और एन की बात हो, आप जानते हो एन को यूज़ करना है अगर उसके बाद में आने वाले वर्ड में से ए, ई, आई, ओ या ऊ की आवाज़ आ रही हो। जैसे एप्पल के आगे, एप्पल के आगे आप एन लगाएँगे, है ना। और अगर ए, ई, आई, ओ, ऊ की आवाज़ ना आ रही हो, यू की नहीं ऊ की, ऊ की आवाज़ आनी चाहिए। अगर ना आ रही हो तब आप आर्टिकल को यूज़ करेंगे ए को। जैसे ए के बाद में आप लिखेंगे बनाना, बनाना में ए ई आई ओ की आवाज़ नहीं आ रही तो ए आएगा। कंफ्यूजन ये होती है, लोगों को ये पता तो होता है कि आर्टिकल कैसे लगने हैं, लेकिन वो नाउन को देख करके आर्टिकल की फॉर्म को चेंज कर देते हैं। याद रखना है, आर्टिकल्स आएंगे नाउन के लिए, संख्या बताएंगे नाउन की, लेकिन हिसाब से होंगी उनकी फॉर्म उनके बाद में आने वाले वर्ड के हिसाब से। The word immediately following it. आएंगे नाउन के लिए, आएंगे नाउन के लिए, लेकिन अपनी फॉर्म को चेंज करेंगे अपने बाद में आने वाले वर्ड के हिसाब से। इस फॉर्मूला को समझने के लिए कुछ सेंटेंसेस आपके सामने रखे हैं। दिस इज ए या एन शर्ट, ये एक शर्ट है। अब देखो शर्ट है नाउन, इसके लिए आर्टिकल आएगा ए या एन में से एक। देखो वैसे तो ये नाउन के बारे में बताने वाला आर्टिकल है, लेकिन नाउन इसके बिल्कुल बाद में भी आ रहा है, तो शर्ट में श की आवाज़ आ रही है तो आप ए को चूज करेंगे, एन को चूज नहीं करेंगे। लेकिन इस सेंटेंस को देखो, दिस इज ए या एन ऑरेंज शर्ट, ये एक ऑरेंज शर्ट है। अभी भी आर्टिकल शर्ट के लिए आ रहा है, लेकिन शर्ट के पास पहले एक वर्ड और रखा हुआ है ऑरेंज। ये आर्टिकल संख्या तो अभी भी शर्ट की बताएगा, शर्ट तो एक ही है, लेकिन इसकी फॉर्म जो है ना वो इस ऑरेंज नाम के वर्ड के हिसाब से होगी। ए ई आई ओ उ, अगर इनमें से कोई आवाज़ आ रही हो किसी वर्ड से तो ए बदल जाता है एन में। तो इस केस में आप लिखेंगे this is an orange shirt. Confusion निकली ना दिमाग से। आ तो अभी भी शर्ट के लिए रहा है, लेकिन अपना रूप किसके हिसाब से बदला, इसके बिल्कुल बाद में आने वाले वर्ड के हिसाब से। अब शर्ट के हिसाब से अ मत लगाया ना, अब आएगा एन, मतलब दोनों का ही एक होता है, चाहे लिखो ए चाहे लिखो एन। अब और आगे बढ़ो, this is a bright orange shirt, अभी भी आर्टिकल शर्ट के लिए आ रहा है, अभी भी शर्ट के लिए आ रहा है, लेकिन किसके हिसाब से आएगा, अपने बाद में आने वाले वर्ड के। अब ऑरेंज इसके बाद नहीं आ रहा, अब इसके बाद आ रहा है ब्राइट, ब्राइट में ब की आवाज आ रही है, अब लिखोगे अ ब्राइट ऑरेंज शर्ट। अब इसको देखो, दिस इज एन या a extremely bright orange shirt, article अभी भी शर्ट के लिए आ रहा है, शर्ट अभी भी एक ही है, लेकिन ये जो वर्ड चूज करना है ए या एन, ये चूज होगा इसके बाद में आने वाले, इमीडिएटली बाद में आने वाले वर्ड से। ऑरेंज के हिसाब से नहीं, ब्राइट के हिसाब से नहीं, शर्ट के हिसाब से नहीं, एक्सट्रीमली के हिसाब से। आ की आवाज़ आ रही है तो आप यहाँ पे चूज करेंगे एन को। तो शर्ट के लिए ए आएगा, ऑरेंज के हिसाब से एन आएगा, ब्राइट के हिसाब से ए आएगा, एक्सट्रीमली के हिसाब से एन आएगा। है ना मस्त कॉन्सेप्ट है ना। तो यही होता है आर्टिकल का कॉन्सेप्ट। चारों ही केसेस में ये शर्ट की संख्या को ही बता रहा है, लेकिन अपनी फॉर्म को ए और एन में स्विच कर रहा है जो भी वर्ड इसके बाद में रखा गया है। अब यहाँ पे भी वही हुआ है, एन लगाया है एक्सेलरेशन के लिए, आपने सोचा इसमें अ की आवाज़ आ रही है तो एन लगा देता हूँ, लेकिन बाद में क्या आ रहा है, क्विक, क की आवाज़ आ रही है, तो क की आवाज़ आ रही है तो भाई एन मत लगा के आना, यहाँ लिखोगे ए।
एरर नंबर एक। आगे बात समझ में? अब आ जाओ एरर नंबर दो। ये वर्ब्स को चेक करते हैं। देखो are likely to result, are likely to to spur and are likely to fuel, ये सेंटेंस ऐसा बना है। ये वर्ब नंबर एक है इस सब्जेक्ट नंबर एक की, इससे इसका कोई भी कनेक्शन नहीं है। आप अगर ऐसा सोच रहे हो सर मैं इसको वर्ब नंबर एक बना देता हूँ, इसको वर्ब नंबर दो बना देता हूँ इसी सब्जेक्ट की, तो ये है प्रेजेंट में और ये है पास्ट में। अरे बात समझ में? तो प्रेजेंट पास्ट मिक्स नहीं होता। तो ये जो वर्ब लिखी है ना आपने ईडी, एक्चुअल में ये टू इन्फिनेटिव का पार्ट है। Are likely to result in, are likely to spur and are likely to fuel, ये तीनों कामों के लिए वो लाइकली है। तो यहाँ पे टू रिजल्ट लिखा है ना, तो यहाँ लिखो टू स्पर और यहाँ लिखो टू फ्यूल। तो ये है आपके एरर नंबर दो। अब आ जाओ एरर नंबर तीन पे। इंडिकेशंस सब्जेक्ट नंबर दो है, वर्ब इसकी इज है, ऐसा नहीं हो सकता। ये तो एडवर्ब है, इसके हिसाब से इज मत लगाया ना, इज को देखना है इस सब्जेक्ट के हिसाब से। सब्जेक्ट इंडिकेशंस है तो यहाँ लगाओगे आप आर। अगर इंडिकेशन होता तब इज बिल्कुल सही होता, इंडिकेशंस है तो आर बिल्कुल ठीक है। ये एरर नंबर तीन। अब आ जाओ एरर नंबर चार। डॉलर और रुपी दोनों यहाँ पे करेंसी की बात हो रही है। देखो एक तो होता है दस रुपए का नोट, टेन रुपी नोट, यहाँ पे दस रुपए के नोट की बात हो रही है, है ना। We need hundred rupees to do something, हमें सौ रुपये चाहिए कुछ काम करने के लिए। वहाँ पे रुपए जो है हंड्रेड, मतलब पैसे मनी की बात हो रही है। जब मनी के संदर्भ में बात हो किसी भी करेंसी की तब उसके आगे द नहीं आता। लेकिन जब किसी करेंसी को करेंसी के संदर्भ में बात करो, जैसे आप बोलो रुपया मजबूत हो रहा है, द रूपी इज स्ट्रेंथनिंग, तो आप लिखोगे the rupee, the rupee is strengthening. आगे बात समझ में? इसी तरीके से द डॉलर, यहाँ भी द डॉलर और यहाँ भी द रूपी, दोनों करेंसीज की आपस में कंपैरिजन किया गया था। धन का या संपत्ति का कंपैरिजन यहाँ पे नहीं हो रहा, पचास रुपये सौ डॉलर ऐसी बात नहीं हो रही। तो याद रखें इनके आगे हमेशा द लगेगा किसी भी करेंसी के आगे, येन हो, पाउंड हो, डॉलर हो, दिनार हो, टका हो, इस बात से युआन हो, कोई फर्क नहीं पड़ता। द लग, द लगा दो दोनों जगह। एरर नंबर चार, ये एक नाउन है एक्सोडस, इसके लिए एडजेक्टिव आना चाहिए। सर्च करो इस वर्ड को, आप सर्च करोगे रिसेंटली, रिसेंटली, तो ये निकलेगी एक एडवर्ब। अरे नाउन के लिए एडवर्ब होना चाहिए, नाउन के लिए तो एडजेक्टिव चाहिए। तो रिसेंटली को चेंज करो इसके एडजेक्टिव फॉर्म में, नीचे एडजेक्टिव फॉर्म लिखी हुई है रिसेंट। इस डिक्शनरी को डाउनलोड कर लो, वर्ड वेब मुफ्त है, रखी हुई है इंटरनेट पे, जाके सर्च करो आपको मिल जाएगी, है ना। तो इसमें आपको अलग अलग फॉर्म्स बता देता है हर वर्ड की। तो रिसेंट की अलग फॉर्म क्या होती है, रिसेंटली, है ना, मतलब रिसेंट चाहिए आपको एडजेक्टिव फॉर्म, यहाँ पे आप लिखोगे रिसेंट। ये चौथी या पांचवी एरर जो भी बननी थी। अब पांचवी एरर जो इसके बाद की वो है लाइकली।
भाई लाइकली क्या होता है? एक एडजेक्टिव होता है, आप इसको चेक कर लो। लाइकली मतलब एक्सपेक्टेड, मतलब संभावित। तो जो चीज़ संभावित है वो एडजेक्टिव है। एडजेक्टिव के लिए आपको क्या यूज़ करना है सर? आर्टिकल को यूज़ नहीं करना। एडजेक्टिव के साथ आर्टिकल आया आता है, जैसे आया है यहाँ पे, है ना, एडजेक्टिव के साथ आर्टिकल आया, लेकिन आर्टिकल आया नाउन के लिए। लाइकली तो एक एडजेक्टिव है, इसके बाद में कोई नाउन तो है नहीं, तो ये एडजेक्टिव को आप अ लगा के नाउन बनाने की कोशिश मत करो, ये अ यहाँ पे गलत है। आर लाइकली ऐसे सीधा लिखो। मेरे ख्याल से सारी एरर्स हो गई हैं, एक बार मैं चेक कर लेता हूँ, कोई मुझे दिख तो नहीं रही। एरर नंबर एक है लाइकली, एरर नंबर दो है एन की जगह पे ए लगाया जाए, एरर नंबर तीन है रिसेंटली की जगह रिसेंट लिखा जाए, एरर नंबर चार है स्पर को स्पर और फ्यूलिंग को फ्यूल लिखा जाए, एरर नंबर पाँच है डॉलर और रुपी के आगे द लगाया जाए, एरर नंबर छः है इंडिकेशंस को आर बनाया जाए क्योंकि ये प्लूरल है। बस इतनी एरर्स हैं, कम है क्या? चलो काफ़ी है मेरे ख्याल से, है ना। आ जाओ नेक्स्ट सेंटेंस पे। आ, हम्म, अब इसको भी ऐसे तोड़ना है, ब्रेक करके सारी एरर्स को निकालना है। एक बार आपके सामने पढ़ूंगा। Pharma companies have start stated that they are committed to developing a corrective and preventive action plan and address some process lacuna and that some sophisticated equipment need to enhance the process stringency were unavailable in the manufacturing facilities of their during the pandemic. कह रहा है फार्मा कंपनीज ने ऐसा कहा है, स्टेट किया है। स्टेट करना मतलब कहना, टेल करना, ऐसा उन्होंने टेल किया है। क्या टेल किया भाई? दैट वो ये टेल किया है कि वो कमिटेड हैं, वो इस चीज़ के लिए वचनबद्ध हैं, वफादार हैं, कमिटेड हैं, वो वफादार हैं, वचनबद्ध हैं इस काम को करने के लिए। और काम क्या है? डेवलप करना, विकसित करना एक ऐसे एक्शन प्लान को, प्लान को जो करेक्टिव भी है और प्रिवेंटिव भी है, जिसमें चीज़ों को करेक्ट भी किया जाएगा और गलत चीज़ों को होने से रोका भी जाएगा। तो करेक्टिव एंड प्रिवेंटिव प्लान को बनाने के लिए वो वचनबद्ध है। और दूसरा किस काम के लिए वचनबद्ध है? वो वचनबद्ध हैं, कमिटेड है एड्रेस करने के लिए, रिजॉल्व करने के लिए उनकी प्रोसेस के अंदर कुछ लैक्यूना को, कुछ कमियों को, लैक्यूना मतलब कमियां, कमियों को दूर करने के लिए भी वो वचनबद्ध है। और फिर उन्होंने ये भी कहा, पहली बात तो ये कही, फिर उन्होंने दैट ये भी कहा कि कुछ सोफिस्टिकेटेड इक्विपमेंट जो थे, कुछ एडवांस्ड मशीनरी जो थी जिसकी ज़रूरत थी इन्हांस करने के लिए और ऊपर लाने के लिए प्रोसेस में स्ट्रिंजेंसी को, प्रोसेस के अंदर डिसिप्लिन को। स्ट्रिंजेंसी मतलब किसी चीज़ की स्ट्रिंजेंट यानी कि कड़ा होने की क्वालिटी, प्रोसेस में डिसिप्लिन या कड़ाईपन को लाने के लिए जो इक्विपमेंट थे ना, वो इक्विपमेंट थे अनअवेलेबल, वो मौजूद नहीं थे। और कहाँ पे? उनकी मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज़ में, मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज़ ऑफ देयर। और कब? पैंडमिक के दौरान। तो ऐसा उन्होंने कहा है। एक तो हम आपको वादा करते हैं, भरोसा दिलाते हैं, हम एक एक्शन प्लान ज़रूर बना रहे हैं कि जिसमें करेक्टिव और प्रिवेंटिव एक्शन लिए जाएंगे, दूसरा, हम प्रोसेस में जो कमियां हैं उसको भी दूर करेंगे। और आपको ये भी बताते हैं दैट, ये भी बताते हैं कि कुछ एडवांस मशीनरियाँ हमारे पास नहीं थी जो ज़रूरी थी प्रोसेस में डिसिप्लिन लाने के लिए, वो अनअवेलेबल, अनअवेलेबल थी हमारी मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज़ में जब पैंडमिक आई थी, तो इसलिए हमसे कुछ गलतियाँ हो गई, आगे हम गलतियों को नहीं करेंगे। मीनिंग आपको मैंने समझा दिया। अब आ जाओ सेंटेंस को ब्रेक करते हैं। कंपनीज आपका सब्जेक्ट नंबर वन है, फार्मा एक एडजेक्टिव ऑफ कोर्स कंपनी के बारे में बता रहा है, IT company, pharma company, vehicle company है ना, फोर व्हीलर कंपनी, किस टाइप की कंपनी है। अब देखो कंपनीज प्लूरल है, सब्जेक्ट की वर्ब भी प्लूरल होगी, तो हैव स्टेटेड, वर्ब नंबर वन। अब देखो दैट कंजंक्शन है, इन्होंने क्या स्टेट किया ये बताया जाएगा। तो देखो इसके बाद नया क्लोज शुरू हुआ है सब्जेक्ट नंबर दो दे, और किसके लिए आया, कंपनीज के लिए आया, बिल्कुल सही है। इसकी वर्ब है आर कमिटेड, आर कमिटेड। अब ये टू के बाद में आ रही है वर्ब की आईएनजी फॉर्म, तो कमिटेड टू डेवलप हो सकता है या कमिटेड टू डेवलपिंग लिखना चाहिए, ये हमें भी चेक करना है। टू के बाद में कब वर्ब की बेस फॉर्म आएगी और कब वर्ब की आईएनजी फॉर्म आएगी, इसका अलग कॉन्सेप्ट है, इस पर भी नज़र डालेंगे। अब डेवलप जो भी करना है, चाहे वर्ब की आईएनजी फॉर्म से चाहे वर्ब की बेस फॉर्म से, वो है एक एक्शन प्लान। इस डेवलप जो भी वर्ब है ना, चाहे जीरंड है चाहे इन्फिनेटिव है, इसका ऑब्जेक्ट होगा एक्शन प्लान नाम का नाउन। वर्ब को अपना ऑब्जेक्ट वर्ड से मिल जाता है, तो अगर अब इसी, इसी वर्ब से कोई पूछा जाए कि क्या डेवलप करोगे, आप बोलोगे कि एक्शन प्लान, तो वर्ड से रिप्लाई किया एक्शन प्लान का, तो ये बन गया इसका ऑब्जेक्ट। अब ये एक्शन प्लान दो टाइप का है, एक तो ये है अकेला, अ सिंगुलर है, दूसरा ये है करेक्टिव और प्रिवेंटिव। दो टाइप के एडजेक्टिव से मिलके बना है, दोनों एडजेक्टिव जुड़े हुए हैं एंड से, ये करेक्टिव भी है ये प्रिवेंटिव भी है। तो एंड कंजंक्शन का यही काम होता है, दो एक जैसे वर्ड्स को आपस में मिलाना। अब देखो आगे लगा हुआ है एंड, या तो ये टू डेवलप है और टू एड्रेस है, या फिर टू डेवलपिंग यहाँ पे सही लिखा है और उसको लिखना है टू एड्रेसिंग। तो ये दो चीज़ों के लिए कमिटेड है, एक तो डेवलप करने के लिए, एक एड्रेस करने के लिए। देखो यहाँ पे तो आईएनजी फॉर्म से बता दिया कमिटेड टू डेवलपिंग, यहाँ पे बोल दिया एंड कमिटेड टू एड्रेस। ये कमिटेड टू दूसरी बार लिखने की जरूरत नहीं है, यहाँ पे अंडरस्टूड है। तो इन दोनों को अपने को मेल दिलवाना पड़ेगा, देखते हैं दोनों में से कैसा जो है मेल बैठता है। और आगे बढ़ो, आगे कह रहा है एड्रेस करना है कुछ प्रोसेस में लेक्यूना को। एड्रेस वर्ब का ऑब्जेक्ट हो गया प्रोसेस लेक्यूना, कंपाउंड नाउन, और सम मतलब कई सारे, ये इस पूरे कंपाउंड नाउन के लिए यूज हुआ है, ये मोस्ट प्रोबेबली प्लूरल नाउन है। सम का मतलब होता है कुछ एक, तो कुछ एक कभी भी सिंगुलर नहीं हो सकते, प्लूरल है, इसलिए ये प्लूरल कंपाउंड नाउन है। और आगे बढ़ो एंड, अब देखो एंड क्यों आया है, ये जो स्टेटेड है ना, स्टेटेड, इन्होंने स्टेट किया है कि दे आर कमिटेड, दूसरा इन्होंने स्टेट किया है एंड दैट कि सम सोफिस्टिकेटेड इक्विपमेंट जो need to enhance the process were unavailable. बात समझ में आ रही है? ये दैट जो है, दैट वो इसलिए लगाया गया है कि आपको बताने के लिए कि ऊपर जो दैट के बाद में बात लिखी थी वैसे ही एक बात आगे भी इन्होंने कही है। इस दैट को लिखने की जरूरत नहीं है, आपकी क्लैरिटी के लिए यूज किया गया। एंड कंजंक्शन के बाद में सब्जेक्ट नंबर तीन शुरू होगा और सब्जेक्ट नंबर तीन है इक्विपमेंट।
ठीक है, इक्विपमेंट है सम, कई सारे, सोफिस्टिकेटेड मतलब बड़े एडवांस्ड, कई सारे एडवांस्ड इक्विपमेंट। वर्ब है इसकी प्लूरल, वर्ब नंबर तीन, इक्विपमेंट को जरूरत है। अब क्या जरूरत है इक्विपमेंट को? इन्हांस करने की, बढ़ा देने की। इक्विपमेंट को क्या जरूरत है? इक्विपमेंट को जरूरत है इन्हांस कर देने की। ठीक है, तो ये टू इन्फिनेटिव है, वर्ब से व्हाट का रिप्लाई कर रहा है। इन्हांस किसको करना है? प्रोसेस में स्ट्रिंजेंसी को, प्रोसेस में डिसिप्लिन को। ये पूरा एक कंपाउंड नाउन है। इन्हांस करेंगे व्हाट, इन्हांस करेंगे प्रोसेस में स्ट्रिंजेंसी या डिसिप्लिन। अब देखो ये वर्ब आ रही है, अब हमें पता नहीं है किसकी वर्ब है, आवारा वर्ब बोलेंगे इसको। भाई ये इक्विपमेंट की वर्ब तो हो नहीं सकती सब्जेक्ट नंबर दो की। अगर ये वर्ब होती तो यहाँ पे कोमा लिखा होता। दो वर्ब्स आपस में मिलती हैं तो बीच में कोमा आ जाता है। अगर दो मिलती हैं, तीन मिलती हैं, कोमा और एंड का इस्तेमाल करना जरूरी होता है। तो ना तो कोमा आ रहा है ना एंड आ रहा है, तो ये वर्ब तो है लेकिन ये नहीं पता किसकी है। अभी इसको आगे देखना पड़ेगा। और इसके आगे एक सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट रखा हुआ है अनअवेलेबल, एक एडजेक्टिव रखा हुआ है, सब्जेक्ट का हमें पता नहीं। इन प्रेपोजिशन है, इसका ऑब्जेक्ट है मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज। ऑफ प्रेपोजिशन है, इसका ऑब्जेक्ट है possessive adjective their. During preposition है, इसका ऑब्जेक्ट है पेंडेमिक नाम का नाउन, कॉमन नाउन है, पीछे एस लगाओगे प्लूरल भी बन जाएगा। तो ये है सर सेंटेंस की स्ट्रक्चर। बड़ा कंफ्यूजिंग सेंटेंस है, एक बार इसको रिपीट कर रहा हूँ स्ट्रक्चर को, फिर एरर्स को ढूंढना है। कंपनीज सब्जेक्ट नंबर वन, वर्ब है have started, they subject number two और इसकी वर्ब है आर कमिटेड। एंड के बाद में they are committed to developing and they are committed to address, ऐसे सेंटेंस लिखा हुआ है। दैट कंजंक्शन नंबर वन है, बीच में सब्जेक्ट दो को मिला रही है। ठीक है, तो कमिटेड टू डेवलपिंग, ये डेवलपिंग की फॉर्म को भी चेक करेंगे। इसका ऑब्जेक्ट है corrective and preventive action plan, action plan इसका ऑब्जेक्ट है, करेक्टिव प्रिवेंटिव दो एडजेक्टिव्स हैं। और एंड के बाद में देखो developing to developing and address, तो ये ऐसे बना हुआ सेंटेंस। तो इसकी फॉर्म को हमें अभी चेक करना है, चेक कर लेंगे। एड्रेस जो भी है, इसकी फॉर्म जैसी भी है, इसका ऑब्जेक्ट है प्रोसेस की लेकुना, कंपाउंड नाउन है। सम लगा हुआ है तो पता लग गया ये प्लूरल है, क्योंकि सम हमेशा कुछ एक की बात करता है, कुछ एक मतलब एक से ज़्यादा। फिर देखो एंड that, इस ये एक और कंजंक्शन आई है, ये बनाएगी सब्जेक्ट नंबर तीन इक्विपमेंट। ये प्लूरल है सेंटेंस सब्जेक्ट, इसलिए वर्ब भी प्लूरल है, नीड। प्लूरल कैसे है पता लगा, सोफिस्टिकेटेड एक एडवांस वर्ड है, एडवांस बताता है मतलब इसका मीनिंग एडवांस्ड। और सम जो है अगेन प्लूरल चीज़ों के आगे आता है, तो सम इक्विपमेंट, एक इक्विपमेंट प्लूरल नाउन बन गया। टू एनहांस एक इन्फिनेटिव है, नीड वर्ब से वर्ड का अप्लाई कर रहा है, नीड किस चीज़ की है, एनहांस करने की, तो ये एडजेक्टिवल इन्फिनेटिव हो गया। प्रोसेस इस इन्फिनेटिव का ऑब्जेक्ट है, एनहांस किसको करना है, प्रोसेस की स्ट्रिंजेंसी को। अब वर्ब का हमें पता नहीं, आवारा वर्ब है, इसके बाद में सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट है अनअवेलेबल, किसके सब्जेक्ट का कॉम्प्लीमेंट है ये हमें नहीं पता, इसको भी ढूंढना है। इन प्रेपोजिशन है, इसका ऑब्जेक्ट है मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज, ऑफ का ऑब्जेक्ट है देयर, ड्यूरिंग का ऑब्जेक्ट है पैंडमिक, देयर एक पॉजेसिव एडजेक्टिव है। चलो जी अब आ जाओ एरर्स पे। देखो आपने हमेशा देखा है टू के बाद में वर्ब की बेस फॉर्म आती है, है ना। I want to play, she wants to go, to play, to go, to sleep, है ना। लेकिन कभी-कभी टू के बाद में वर्ब की आईएनजी फॉर्म आती है। अब ये कौन से केस है? Hard work is key to building या build a career. Hard work एक कुंजी है, की है, इंपॉर्टेंट चीज़ है करियर को बिल्ड करने के लिए। इस केस में आप लिखोगे building a career, to building a career. वैसे ही we are committed to fulfil या फुलफिलिंग our promise, हम वचनबद्ध हैं अपने प्रॉमिस को पूरा करने के लिए, फुलफिल करने के लिए। तो कमिटेड टू में टू के बाद लिखोगे फुलफिलिंग, फुलफिल नहीं आएगा। वैसे ही we are looking forward to meet या मीटिंग you soon, हम अभी आशा कर रहे हैं, लुक फॉरवर्ड कर रहे हैं, इंतजार कर रहे हैं आपसे मिलने का। तो we are looking forward to में टू के बाद आप लिखेंगे मीटिंग, ना कि लिखेंगे मीट। ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि यहाँ पे जो टू आप देख रहे हो ना, ये खास केस वाला टू है। ये टू कोई इन्फिनेटिव नहीं बनाता, ये टू खुद एक प्रेपोजिशन है और प्रेपोजिशन को अपने बाद में या तो चाहिए होता है नाउन या चाहिए होती है वर्ब की आईएनजी फॉर्म। मान लीजिए यहाँ लिख देते हैं hard work is key to success, यहाँ लिख देते we are committed to the, to the task, और यहाँ लिख देते we are looking forward to the, to the meeting. तो यहाँ पे टू के बाद में सक्सेस आ जाता, एक नाउन होता। यहाँ पे टू के बाद में टास्क आ जाता, ये भी एक नाउन होता। ये लुकिंग फॉरवर्ड टू में टू के बाद मीटिंग आ जाता, ये भी एक नाउन होता। तो ये तीनों जो टू है ना, ये अपने बाद नाउन ले रहे हैं बड़ा कंफर्टेबली। ये ऐसे टू हैं जो प्रेपोजिशन है, इसलिए अगर इनके बाद में वर्ब आएगी ना, तो वर्ब आपको आईएनजी फॉर्म में लगानी है, जीरंड बना के, जो भी एक नाउन होता है। बात आ रही है, लॉजिक आ रहा है समझ में? वो वाला टू इंग्लिश में जिसके बाद में नाउन का कुछ मीनिंग निकले, वो, वो टू अपने बाद में वर्ब लेगा तो आईएनजी फॉर्म में ही लेगा। तो ये सारे टू आपको वर्ब के आईएनजी फॉर्म वाले ही मिलेंगे। सवाल अब ये आना चाहिए, सर ये सारे टू कौन-कौन से हैं? तो ये सारे फ्रेजेज आपके सामने हैं। Admit to, committed to, key to, lead to, resort to, with a view to, looking forward to, when it comes to, ठीक है ना, as a means to, equal to, change to, contribute to, this is link to that, ये उससे जुड़ा हुआ है। तो दैट यहाँ पे इस लिंक टू के बाद में एक प्रोनाउन आ सकता है। तो इनके बाद में नाउन, प्रोनाउन और वर्ब के आईएनजी फॉर्म तीनों लिखी जाती है। तो याद रखना इन फ्रेजेस के बाद में वर्ब की बेस फॉर्म नहीं लगानी। अगर ऐसा है तो यहाँ पे कमिटेड टू के बाद में डेवलपिंग सही है और यहाँ पे आप लिखो एड्रेसिंग। ये दो चीज़ों में कमिटेड है, एक तो डेवलप करने में एक्शन प्लान को, दूसरा एड्रेस करने में प्रोसेस की कुछ लैकुना को। समझ में आ गई ना बात पूरी पूरी आपको थ्योरी समझ में आनी चाहिए क्या हो रहा है। एरर नंबर एक है, यहाँ पे तो डेवलपिंग लिखा लेकिन आगे एड्रेसिंग लिखना भूल गए। अब आ जाओ एरर नंबर दो पे, साइड में ले लो।
हम्म आपने एक वर्ड सुना होगा फॉर्मूला, इसका प्लूरल होता है फॉर्मूले, इसके आगे ई लगा हुआ है एक एडिशनल। ये सारे ग्रीक लैटिन रूट्स हैं, इनका प्लूरल बनाना हो तो इनका तरीका यही है, आप इनके आगे ई लगाएँ। हालाँकि फॉर्मूलाज नाम का वर्ड भी इंग्लिश में होता है, ये वर्ड गलत नहीं है, सही है, लेकिन करेक्ट स्टैंडर्ड वर्ड है फॉर्मूला का प्लूरल फॉर्मूले। अब वैसे ही लैक्यूना का अगर प्लूरल बनाना हो तो आप लिखेंगे लैक्यूने। सुपरनोवा का बनाना हो तो सुपरनोवे, फोना का बना रहा हो तो फोने। फोना मतलब जंगली जानवर किसी एरिया के, है ना, किसी भी एरिया के जो जंगल जानवर जो है उसको बोलते हैं फोना। एनिमल जो स्पीसीज है। रेटिना आप जानते हैं, आंख का एक रेटिना तो रेटिना, दो हो तो रेटिने, या एक से ज़्यादा हो तो। लार्वा आप जानते हैं कुछ कीड़ों का होता है, लार्वे मतलब कई सारे कीड़े। एल्गी आप जानते हैं कुछ छोटे मोटे कीड़े होते हैं। हर्निया भी एक बीमारी है, अगर हर्निया हर्निये हैं तो मतलब दो हर्निये की बात हो रही है, एक से ज़्यादा की। तो ये सारे वर्ड्स आपको प्लूरल बनाने आने चाहिए। अगर ऐसा है लैक्यूना सिंगुलर है और लैक्यूने प्लूरल है, तो मुझे ये बताओ यहाँ पे सम के बाद में, सम के बाद में लैक्यूना लिखना था या लैक्यूने लिखना था? लैक्यूने लिखना था ना। समझ रहे हो मेरी बात को? प्लूरल बताता है सम, सम एक प्लूरल नाउन को मॉडिफाई करेगा, ये कंपाउंड नाउन है, तो इसका लास्ट वाला जो वर्ड है वो प्लूरल होना चाहिए, तो आप लिखो लैक्यूने, एरर नंबर टू, सम लैक्यूने। अगर एक होती अ लैक्यूना तब अ लैक्यूना चल जाता बिना ई के। अब आओ एरर नंबर तीन पे। देखो ये इक्विपमेंट है ना, इक्विपमेंट, इसी की वर्ब है वर। ये वर के पास कोई भी दूसरा चारा नहीं है, आप इसको कोई दूसरी वर्ब नहीं बना सकते। इस नीड को इक्विपमेंट की वर्ब बना, बना ही नहीं सकते, क्योंकि जैसे इसको वर्ब बनाओगे तो वर किसी की वर्ब नहीं बनेगी। तो ऐसा तो हो नहीं सकता कि वर्ड आया हो और किसी की वर्ब ना बने। तो इक्विपमेंट की वर्ब तो वर ही है, ये नीड कोई वर्ब नहीं है, ये एक एडजेक्टिव बन जाएगा। तो वो इक्विपमेंट जिनको जरूरत नहीं है, वो इक्विपमेंट जिनकी जरूरत है, ये एक पास्ट पार्टिसिपल एडजेक्टिव बना दोगे, equipment needed to enhance the process. समझ में आ गई बात? ये needed to enhance the process stringency पूरा एडजेक्टिवल फ्रेज होगा, इक्विपमेंट के बारे में बता रहा होगा, वर्ब की थर्ड फॉर्म पास्ट पार्टिसिपल से शुरू हो रहा होगा और इसकी वर्ब बन गई वर। एरर नंबर तीन। अब आ जाओ एरर नंबर चार पे, बड़ी प्यारी सी एरर है। देखो इक्विपमेंट है ना, इक्विपमेंट एक आ, कैसा नाउन है? मास नाउन या अनकाउंटेबल नाउन। इसको आप काउंट नहीं कर सकते हो। Equipment, legislation, advice, peace, advice, bread, paper, है ना, इंफॉर्मेशन, आर्टिलरी, ज्वेलरी, फर्नीचर, कई बार करवा चुका हूँ ये कॉन्सेप्ट, पूरा लिखने की जरूरत नहीं है। ये सारे अनकाउंटेबल नाउन है, इनको काउंट नहीं किया जा सकता। इनकी वर्ब हमेशा सिंगुलर होगी। क्या होगी इनकी वर्ब? सिंगुलर होगी। इस केस में इक्विपमेंट को प्लूरल वर्ब दी है और इसके पहले भी प्लूरल एडजेक्टिव लगा है, तो इसमें क्या करना है, आप कुछ करके इक्विपमेंट को प्लूरल बनाओ।
लेकिन इसका प्लूरल तो बनता नहीं है। तो ऐसे वर्ड्स का एडवाइस, पीस, ब्रेड, इक्विपमेंट, अगर इनका प्लूरल बनाना हो तो इनके पहले लिखा जाता है पीसीज ऑफ। याद है कि नहीं याद ये फॉर्मूला? जैसे she gave me two advices, उसने मुझे दो सलाहें दी। अब एडवाइसेस नाम का वर्ड तो इंग्लिश में है ही नहीं, एडवाइस तो अनकाउंटेबल नाउन है, पीछे का एस निकालो, लेकिन उसने मुझे दो तो दी हैं, ये तो मानना पड़ेगा। तो एडवाइस नाम के वर्ड को प्लूरल बनाने का तरीका क्या है, इसके आगे से एस निकाल दो और यहाँ लिख दो टू पीसीज ऑफ एडवाइस। अब बस यही काम आपको यहाँ करना है। इक्विपमेंट की वो प्लूरल है, इसके पहले एडजेक्टिव भी प्लूरल है, इसको प्लूरल बना दो। तो some sophisticated pieces of equipment needed to enhance the process were unavailable in the pandemic. अब मेरे ख्याल से पूरा जो आपका प्रोसेस जो है सेट बैठ चुका है। तो तीन चार एरर्स हैं, थोड़ा एडवांस कॉन्सेप्ट था आज का, ये वाला जो सेकंड वाला सेंटेंस है मेरे ख्याल से आप एक से ज़्यादा नहीं पकड़ पाए होंगे। फर्स्ट एरर थी यहाँ पे एड्रेसिंग, सेकंड एरर है लेक्यूने, थर्ड एरर है इक्विपमेंट को आपको पीसीज ऑफ करके लिखना है, और चौथी एरर है नीड को नीडेड बनाना है ताकि इसको अपने एडजेक्टिव की फॉर्म में डाल सकें। चलो ये रैप अप करेंगे आज के सेशन को। एक एरर इसमें और बाकी है, मैं आपको एक हिंट दे देता हूँ, जितने लोग ढूंढ पाएँ ज़रूर से बताना, यहाँ पे वो एरर आपको मिलेगी। नेक्स्ट क्लास करेंगे, यहाँ पे इस एरर को आपको समझाऊंगा, फिर अगली क्लास को शुरू करूँगा। रूल आपके सामने मैंने यहाँ पे लिख दिया है, इसका स्क्रीनशॉट ले लो, शायद ये एरर आप निकाल पाएँ, क्योंकि परसों ही एडिटोरियल में हमने की थी ये वाला एरर, आपको वहाँ से समझ में आ गया होगा, है ना। तो ढूंढ के बताना जिन लोगों को इस कॉन्सेप्ट को लास्ट वाले को समझ में आया। एक सेंटेंस भी आपके सामने रख रहा हूँ, अगली क्लास में इसी सेंटेंस से क्लास को शुरू करना है। इसमें भी चार पांच एरर्स हैं, कोशिश करो इसको भी ब्रेक करके एरर्स को फाइंड करने की। सेंटेंस का आंसर मैं डाल रहा हूँ कमेंट सेक्शन में, फर्स्ट कमेंट से आंसर्स को मैच कर लेना। चलिए, अ, अगली क्लास में मुलाकात करते हैं। Until then signing out. Courses available हैं ऐप पे, राइटिंग का, SSC का, बैंकिंग का। एग्जाम्स नज़दीक हैं, सिलेबस पूरा करना है तो अभी सही टाइम है। कोर्सेज का फ़ायदा ऐप से जाकर के ले सकते हैं, ऐप को ज़रूर से डाउनलोड करें।